बच्चों, मैं शशि चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ एक बार फिर से अपने YouTube channel study with Chandra में। तो बच्चों, जैसा कि आज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है टॉपिक बिंदु जोड़ो। कौन सा बिंदु जोड़ो? तो ये जो है आपकी जो कक्षा 2 की जो बुक है गणित की, गणित का जादू, उसका कौन सा अध्याय है? दूसरा अध्याय है कि जोड़ो मगर समूह में। तो आज हम उसको करेंगे। जो उसका पेज नंबर था, इससे पहले कल हमने यहाँ तक किया था, ये जो है ये कल हमने किया था, और आज हम इसका जो पेज नंबर कौन सा है, ये बारह, पेज नंबर बारह से आज हम स्टार्ट करेंगे आगे का। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले ज़रूरी बात कि बच्चों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो का आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले यहाँ देखो, बिंदु जोड़ो। जो जो भूखा है, इक्कीस से बावन तक के बिंदुओं को क्रम में जोड़ो और पता लगाओ कि इन बिंदुओं में उसके खाने के लिए क्या छिपा है। तो बच्चों देखो, ये कौन है? ये है जोजो। कौन है? जोजो। तो हमें क्या करना है, इक्कीस से बावन तक, यानी इक्कीस से बावन तक के बिंदु जो हैं वो हमने क्रम से जोड़ने हैं। ये देखो, ये यहाँ पर है, कुछ बिंदु दे रखे हैं, ठीक है, ये यहाँ पर कुछ बिंदु दे रखे हैं। तो इनमें हमें क्या करना है, इक्कीस से बावन तक के जोड़ने हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे बिंदु इक्कीस कहाँ है। देखो यहाँ पर बिंदु इक्कीस कहाँ पर है, ये है बाईस और ये रहा बिंदु इक्कीस, ये रहा इक्कीस, बाईस, फिर तेईस, चौबीस, पच्चीस, पच्चीस तक, फिर हमें जोड़ना है छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, फिर है बत्तीस, हो गया बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, ठीक है। अब आएगा उनतालीस, फिर क्या आएगा बच्चों, चालीस, ठीक है, इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, चवालीस, पैंतालीस, छियालीस, ठीक, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, पचास, इक्यावन और बावन, ठीक है। ये यहाँ तक हमें जोड़ना था। अब देखो हमें क्या मिल गया, हमें मिल गया जोजो के लिए एक हड्डी। तो जोजो भूखा था, अब जोजो क्या खाएगा, जोजो इसे खाएगा। ये आपको अपनी बुक में करना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है शरारती भूरू। ये क्या है, शरारती भूरू। भूरू ने इस पुस्तक के कुछ पन्नों को फाड़ दिया है।
और पन्नों पर संख्याओं को उनके सही क्रम में हमें लिखना है, क्योंकि भूरू ने जो है वो एक पुस्तक के जो पेज हैं वो फाड़ दिए हैं, तो हमें उन पर संख्याएं लिखनी है। ये क्या है? अड़तालीस। अड़तालीस से पहले क्या आता है बच्चों? सैंतालीस। फिर यहाँ क्या आएगा? अड़तालीस के बाद उनचास, पचास, इक्यावन, बावन और ये तिरपन। ठीक है, आपको इस तरीके से ये गिनती लिखनी है। अगला है उलझ न जाए पूंछ। उलझ न जाए पूंछ। चिपकू चूहे की खूब लंबी पूंछ है। जब वह सो रहा था तब शरारती बिल्ली ने उसकी पूंछ को खंभों से बांधने की सोची। उसने सबसे बड़ी संख्या वाले खंभे से शुरू किया। अब देखो यहाँ पर क्या किया, जो सबसे बड़ी संख्या है, सबसे बड़ी जो संख्या है वहाँ से शुरू किया। एक एक कर वह छोटी संख्या वाले खंभों से पूंछ को बांधती चली गई। यानी कि बड़ी संख्या से छोटी संख्या की तरफ आपको जाना है। पूंछ बांधने में उसकी मदद करो, लेकिन ध्यान रखना कि कहीं भी पूंछ का कोई हिस्सा दूसरे हिस्से को ना छुए और ना पार करे। यानी कि पूंछ का कोई हिस्सा ना तो पार करना चाहिए और ना ही किसी से छूना चाहिए। तो चलिए करते हैं, हम ये कोशिश करके देखते हैं और बिल्ली की मदद करते हैं। कैसे? चूहे की पूंछ सबसे पहले कहाँ आई? सैंतीस नंबर पर। चलिए पहले कलर ले लेते हैं, ये ले लेते हैं पिंक कलर। चलो, तो सबसे पहले कौन से हिस्से, आ, कौन सी संख्या है सबसे बड़ी? इसमें सबसे बड़ी संख्या है सैंतीस। तो चूहे की पूंछ देखो सबसे पहले सैंतीस नंबर पर गई। फिर सैंतीस नंबर से कहाँ जाएगी? सैंतीस से कम नंबर कौन सा है? छत्तीस। फिर छत्तीस से छोटा कौन सा नंबर आता है हमारा? वो आता है हमारा पैंतीस। फिर पैंतीस से छोटा कौन सा होगा बच्चों? चौंतीस। ठीक, ये है चौंतीस नंबर पर। फिर चौंतीस से छोटा कौन सा होता है? तैंतीस। तो तैंतीस की तरफ जाएंगे, ये गए हम तैंतीस। तैंतीस से छोटा कौन सा होता है? बत्तीस। बत्तीस से छोटा कौन सा होता है? ये देखो, ये रहा बत्तीस। बत्तीस से छोटा कौन सा? इकतीस। इकतीस से छोटा कौन सा? तीस। और तीस से छोटा कौन सा होगा? उनतीस। और उनतीस से छोटा अट्ठाईस। और अट्ठाईस से छोटा कौन सा होगा? सत्ताईस नंबर। ठीक, तो आप भी इसी तरीके से अपनी बुक में करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है खूब बड़ी गाजर। क्या है?
खूब बड़ी गाजर। तो इस कहानी को देखते हैं, इसमें क्या है और क्या हो रहा है इसमें। एक बुढ़िया ने बोया दाना, गाजर का था पौधा लगाना। गाजर हाथों हाथ बड़ी, खूब बड़ी भाई खूब बड़ी। ये देखो, ये है बुढ़िया और इसने ये दाना बोया गाजर का और ये गाजर देखो खूब बढ़ गई। अब आगे, बूढ़े ने बुढ़िया से बोला, मैं लेकर जाता हूँ झोला, बहुत समय बीता है हाय, गाजर के हलवे को खाए। बुढ़िया बोली, बाग में जाओ, उगी हुई गाजर ले आओ। बूढ़ा जल्दी बाग में आया, गाजर पकड़ी जोर लगाया। यानी कि बूढ़ा फटाफट कहाँ पहुँचा? बाग में। और देखो जोर लगाने लगा ये बूढ़ा कि गाजर हाय हाय कर बूढ़ा हाफत, बची ना बूढ़े में कुछ ताकत। नहीं बना भाई नहीं बना, हम काम हमारा नहीं बुना। नहीं बना भाई नहीं बना, काम हमारा नहीं बना, और बुलाओ एक जना। यानी कि आप एक जने को और बुलाओ, एक व्यक्ति को और बुलाओ, क्योंकि हमारा काम नहीं बना। कौन सा काम? गाजर को उखाड़ने वाला। बूढ़ा बुढ़िया को ले आया, दोनों ने मिल जोर लगाया। हिल ना पाई जरा भी गाजर, हाथों में था दर्द समाया। नहीं बना भाई नहीं बना, काम हमारा नहीं बना, और बुलाओ एक जना। ये देखो, बूढ़ा और बुढ़िया दोनों मिलकर गा, गाजर को उखाड़ रहे थे, लेकिन फिर भी वो गाजर नहीं उखड़ी और भाई एक जने को और बुलाया गया। ये तो आ गई बुढ़िया, ये आ गया बूढ़ा। अब देखो, अब ये कौन है, आगे हमें कविता में पता चलेगा। बुढ़िया ने पोती को बुलाया, तीनों ने मिल जोर लगाया, फिर भी हिल ना पाई गाजर, दुख से सबने मुंह लटकाया। नहीं बना भाई नहीं बना, काम हमारा नहीं बना, और बुलाओ एक जना। ठीक, यहाँ पर देखो बुढ़िया ने अपनी पोती को भी बुला लिया, लेकिन फिर भी गाजर नहीं उखड़ी। अब एक जने को और बुलाओ। ठीक है, अब देखते हैं, पोती का शेरू भी आया, चारों ने मिल जोर लगाया। किस्मत थी उनकी ना अच्छी, गाजर कोई पाड़ ना पाया। पाड़ का मतलब होता है बच्चों उखाड़ना। ठीक है, नहीं बना भाई नहीं बना, काम हमारा नहीं बना, और बुलाओ एक जना। यानी कि अब क्या हुआ, शेरू भी आ गया। देखो यहाँ पर ये आ गया शेरू, मतलब पोती का कुत्ता। बुढ़ा, फिर बुढ़िया। अब एक सेकंड रुको, अभी देखो कलर चेंज करके फिर बताती हूँ। यहाँ पर देखो बुढ़ा भी था, ठीक, और कौन था, और बुढ़िया।
ठीक है, ये बुढ़िया भी और ये पोती भी और ये पोती का शेरू भी, मतलब पोती का जो पालतू कुत्ता था शेरू, वो भी आ गया। अब शेरू पूसी को ले आया, फिर पांचों ने जोर लगाया, कुछ कुछ हिलने लगी वो गाजर, फिर भी थी कुछ कसर बकाया। नहीं बना भाई नहीं बना, काम हमारा नहीं बना, और बुलाओ एक जना। अब देखो जो पोती थी उसने शेरू को बुलाया, शेरू ने क्या करा, इसे बुला लिया पूसी को। ये रही पूसी बिल्ली। फिर भी काम नहीं बना। अब पूसी बिल्ली देखो किसे बुलाएगी, आगे देखते हैं। लेकर गाजर, पूसी ने किसको बुलाया, और बुलाओ एक जना। ठीक है, एक जना और आया है। अब पूसी ने सुन चूच पूछ, पूसी की सुन चूचू आया, सबने मिलकर जोर लगाया, ताकत ने सबकी काम किया, गाजर को जड़ से पाड़ दिया। देखो अब यहाँ पर जो पूसी थी इसने इसे बुलाया चूचू को, यानी चूहे को। तो चूहे भी आ गया और गाजर क्या हो गई, उखड़ गई, मतलब पाड़ दिया, उखाड़ दिया। बन गया भाई बन गया, काम हमारा बन गया, अब नहीं चाहिए कोई नया। लेकर गाजर आए रसोई, लेकर गाजर गए रसोई, सबने मिलकर गाजर धोई, काट छांट कर उसे पकाया, गाजर का हलवा बनवाया। उड़ी हर तरफ खुशबू उसकी, मन जिससे सबका ललचाया। यानी कि जब गाजर का हलवा बना तो सबका मन ललचाया, जब उसकी खुशबू चारों तरफ उड़ी। ठीक। बूढ़ा बूढ़ा बुढ़िया पोती शेरू पूसी चूचू ने मिल खाया, मतलब सबने फिर वो हलवा खूब मज़े से खाया। ये देखो ये क्या कह रहा है चूचू, मैं हूँ सबसे बड़ा शक्तिमान, क्योंकि जैसे ही चूचू आया था उसके बाद ही वो गाजर क्या हो गई थी, उखड़ गई थी। अब देखो चित्र देखो और लिखो, कितने लोग गाजर उखाड़ रहे थे। तो चलो गिनो भाई, कितने लोग गाजर उखाड़ रहे थे। ठीक है, कितने, बूढ़ा, बुढ़िया, पोती, शेरू, पूसी और चूचू। कितने लोग हो गए गिनो, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। कितने लोग हो गए, छः लोग। ठीक। सबसे पहले गाजर खींचने वाला कौन था, तो बताओ यहाँ नंबर एक पे कौन है, बूढ़ा। कौन था, यहाँ लिखेंगे बूढ़ा।
ठीक, फिर है बिल्ली इस लाइन में खालिस्तान स्थान पर है। देखो यहाँ पर है बिल्ली, ये रहा पांचवा, तो यहाँ लिखेंगे पांचवें स्थान पर। ठीक है, ये हो गए आपके क्वेश्चन। आगे चौथे स्थान पर गाजर उखाड़ने वाला कौन था? ठीक, तो अब देखो चौथे स्थान पर कौन था, यहाँ देखो। ठीक, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, क्या नाम है इसका? शेरू। तो हम क्या लिखेंगे? शेरू लिखेंगे। ठीक है, क्या लिखेंगे? शेरू। यहाँ लिखेंगे शेरू। बिल्ली के आने से पहले कितने लोग गाजर उखाड़ रहे थे? ठीक, तो देखो कितने लोग उखाड़ रहे थे, बताओ जल्दी से। बिल्ली कहाँ है? यहाँ पर। एक, दो, ऐसे लिख लो, तीन, चार, चार लोग। ठीक, तो हम लिखेंगे चार लोग। ठीक, ये हो गए चार लोग। अब अगला, अगला क्या है? इस लाइन में जो तीसरे नंबर पर है उसके सिर पर टोपी पहनाओ। तो उसके सिर पर हम टोपी पहनाएंगे जो तीसरे नंबर पे है। तो तीसरे नंबर पर कौन है? ये है लड़की, पोती। तो हमने ये पहना दी इसको टोपी, ये पहना दी हमने टोपी। ठीक, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस लाइन में छठे वाले की मूछें बनाओ। तो छठे वाला कौन है? देखो कौन है छठे पे, ये है चूहा। तो इसकी मूछें बनाओ, मूछें बनाओ इसकी। चलो बन गई ना मूछें। चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्या है? सीमा का सैकड़ा। सैकड़ा कितना होता है बच्चों? सौ। क्या होता है? सौ। सौ को बोलते हैं सैकड़ा। सीमा ने अलग अलग तरह की बिंदियों से एक डिजाइन बनाया है। तो ये कौन है? ये है सीमा। अब देखते हैं सीमा का डिजाइन। ये बनाया है सीमा ने एक डिजाइन। ठीक, दिख रहा है आपको ये? ठीक, ये कैसा है? ये बिंदियों का डिजाइन है। ये देखो, ये अलग अलग तरह से बिंदियाँ लगा रखी हैं सीमा ने एक डिजाइन में। ठीक, ये बनाया है सीमा ने डिजाइन। अब देखते हैं क्वेश्चन। अलग अलग समूह को ध्यान से देखो और बिंदियों की कुल संख्या का अंदाज़ा लगाओ। तो चलो अंदाज़ा लगाते हैं। सबसे पहले देखते हैं पीली वाली बिंदियाँ। तो सबसे पहले लाइन में कितनी है? चार और फिर है तीन, यानी चार तीन सात और ये तीन कितनी हो गई? दस। देखो चार सबसे ऊपर कितनी है? चार, फिर कितनी है? तीन, फिर कितनी है? तीन। तो चार तीन सात तीन दस, कितनी हो गई बिंदियाँ? दस हो गई। अब यहाँ पर देखो अगले में देखते हैं, अगले में कितनी है? तीन ये हो गई और तीन ऊपर की हो गई, तो तीन और तीन छः और चार ये कितनी हो गई? ये भी दस हो गई। ठीक, ये भी दस थी। अब यहाँ देखो ये चार और तीन सात और तीन दस, ये भी दस हैं। ठीक, ये देखो ये चार तीन सात और ये तीन, ये भी दस हैं। ठीक, ये कितनी है? चार तीन सात और तीन दस, ये भी दस हैं। और ये कितनी है? यहाँ देखो एक और तीन तीन और तीन छः और एक ये चार, ये भी दस हैं। ठीक, अब यहाँ देखते हैं चार तीन सात और तीन दस, ये भी दस हैं। और ये तीन और तीन छः और चार दस, ये भी दस हैं। तो ये सारे कितने हैं? ये हैं दस, दस ये वाली, दस ये वाली, दस ये और दस यहाँ पर ये त्रिभुज से बनाए हुए हैं, दस ये बिंदियाँ हैं, दस ये हैं और दस ये हैं। ठीक, अब ये कितनी हो गई देखो, दस, दस ये, दस, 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 एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ बार दस है। तो आठ को हम दस से गुणा अगर कर दें तो ये हो जाएगा अस्सी। कितना हो जाएगा बच्चों? अस्सी। ठीक है, और अगर हम ये देखो एक आसान तरीका क्या है, देखो दस का पहाड़ा आपको आता है, दस बीस, दस तिया तीस, दस चौक चालीस, दस पंजे पचास, दस छिक साठ, दस सत्ते सत्तर, दस अस्सी अस्सी। तो दस अट्ठे अस्सी, कितनी हो गई है? अस्सी हो गई। अब देखो अगला, कुछ और समूह के चित्र बनाओ कि ताकि सौ बिंदियाँ पूरी हो जाएं। तुम्हें कितनी और बिंदियाँ बनानी पड़ी? तो हमारे पास पहले कितनी थी बताओ? हमारे पास थी अस्सी। तो हमको सौ करने के लिए कितनी बिंदियों की ज़रूरत पड़ेगी? बीस बिंदियों की। उसको हम देखो कैसे निकालेंगे, कैसे पता चलेगा हमें? हम क्या करेंगे, जैसे हमें कितनी चाहिए, सौ चाहिए, हम इसमें से अस्सी अस्सी बिंदियों को घटा देंगे। तो हमारे पास कितनी आएगी? दस में से दो गए आठ, दस में से आठ गए दो, बीस बिंदियाँ हमें और बनानी है। ठीक, तो कितनी थी हमारे पास? अस्सी, तो हम और बनाएंगे। बनाओ यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः।
सात, आठ, नौ, दस। ठीक, अब हम ले लेते हैं दूसरा कलर। कौन सा लें? चलो ये लेते हैं ब्लैक कलर। ठीक है, अब देखो एक, ठीक, एक, दो, ठीक, एक, दो, तीन, कितनी हो गई? छः हो गई। एक, दो, तीन, चार, कितनी हो गई? देखो गिनो जरा, तीन और तीन छः, चार, दस, दस ये हो गई। ठीक है, और तीन तीन छः और नहीं चार, तीन सात और तीन दस, दस ये हो गई। तो हम अस्सी में दस ये जोड़ेंगे और दस ये जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे हमारे पास? आठ और एक नौ और एक दस, हो गई पूरी सौ। ठीक है, तो हम कितनी जोड़ेंगे यहाँ पर? यहाँ पर अलग अलग समूह को ध्यान से देखो और बिंदियों की कुल संख्या का अंदाज़ा लगाओ। तो कितनी है? अस्सी, यहाँ लिखेंगे अस्सी। कुछ और समूह के चित्र बनाओ ताकि सौ बिंदियाँ पूरी हो जाएं। तो मैं कितनी और बिंदियाँ बनानी पड़ी? तो कितनी? बीस। ठीक है, तो बच्चों कैसा लगा आपको ये पाठ करने में? अगर आपको मज़ा आया हो तो इसको और अच्छे से करें और अपनी पुस्तक में ध्यान से इन सभी सवालों को करें और समझ में नहीं आए तो वीडियोस को एक से दो बार ज़रूर देखें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि आपको कैसा लगा ये लेसन।